इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। इनमें श्वसन तंत्र, कान, नाक, गले, फेफडे और त्वचा के संक्रमन शामिल हैं। यह H, पाइलोरी नामक बैक्टीरिया के खिलाफ भी प्रभावी है, जो पैप्टिक अलसरोग से जुड़ा है। यह संक्रमन पैदा करने वाले बैक्टीरिया की और वृद्धी को रोकता है और आपके संक्रमन का इलाज करने में मदद करता है। यह दवा आम तोर पर आपको बहुत जल्दी बहतर महसूस कराती है। हाला कि जब तक आप बहतर महसूस करते हैं, तब तक आपको इसे तब तक लेना जारी रखना चाहिए। जब तक कि आप बहतर महसूस न करें, यह सुनिश्चित करने के लिए कि सभी बैक्टीरिया मारे गए हैं और प्रतिरोधी नहीं बनते हैं। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। उप्योग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जाँच करें। इसे मापने वाले कप से नापें और मुव से लें। इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं। क्लेरिबिडोरल सस्पेंशन भूजन के साथ या बिना भूजन की ये इसे लिया जा सकता है। लेकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए। टायरामाइन युक भूजन जैसे चीज, स्मोक्ट फिश, मीट और कुछ प्रकार की बियर के साथ क्लेरिबिडोरल सस्पेंशन से बचें। क्लेरिबिडोरल सस्पेंशन एक एंटीबावोटिक है। यह बैक्टीरिया को जीवित रहने और महत्वपून कारे करने के लिए आवश्यक प्रोटीन का उप्योग करने से बैक्टीरिया को रोक कर काम करता है। ऐसा करने से यह संक्रमन पैदा करने वाले बैक्टीरिया को और बढ़ने से रोकता है और संक्रमन को फैलने से रोकता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन ओल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद